Hey everyone, how you all. So कैसे हो आप लोग? सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है it ends with us और ये बुक लिखी है Colleen Hoover ने। सो लास्ट वीडियो में हमने देखा था वीडियो नंबर 29। अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर 30 की और ये है बुक में चैप्टर नंबर 19। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, जिन लोगों ने मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो नहीं करा, अगर आप चाहो तो मुझे वहाँ जाके फॉलो कर सकते हो। उन सब के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। अब जो चैप्टर 19 की शुरुआत है ना, उसमें Ryle और लिली, अब दोनों की शादी हो चुकी है। वो लोग वेगस गए थे, जैसे कि हमने लास्ट चैप्टर में देखा था। वेगस में जाने के बाद उन्होंने शादी कर ली थी। अभी लोग वहाँ से वापस आ चुके हैं। अब जो लिली होती है ना, वो अपनी मम्मी से फ़ोन पे बात कर रही होती है। कहती है कि मम्मी छः हफ्ते बीत चुके हैं, कम से कम अब तो उस चीज़ से बाहर आ जाओ। अब जो उसकी मम्मी होती है ना, उधर फ़ोन पे कहती है तुम मेरी इकलौती बेटी हो यार, और मैं कुछ नहीं कर सकती अगर मैं तुम्हारी शादी के बारे में पूरी ज़िंदगी भर सोचा हो तो। जो लिली की मम्मी थी ना, उन्होंने अभी तक लिली को माफ़ नहीं करा था, जबकि लिली की मम्मी उनके साथ वहाँ थी। जो Ryle और लिली थे ना, इनने क्या करा था, लिली की मम्मी को फ़ोन करा था allysa के टिकट बुक करने से पहले, और इन लोगों ने ना ज़बरदस्ती करी Ryle के मम्मी पापा थे तो उनको कि भैया आप भी चलो शादी में, वेगस में शादी करेंगे। उसके अलावा जो लिली की मम्मी थी ना, उनको भी फोर्स करा कि नहीं भी तुम भी चलो, वेगस में शादी होगी। और तो और रात ही रात में ना इन सब का प्लान बना, और जब तक लिली की मम्मी एयरपोर्ट पहुंचती ना, तब तक जो लिली थी ना, उसने तो भाई मन बना लिया था कि उसको शादी करनी है Ryle के साथ, वो भी वेगस में। और तो जो उसकी मम्मी थी ना, इसलिए उनने ज़्यादा बात करने की कोशिश भी नहीं करी ना, उन्होंने ज़्यादा ट्राई करा कि एक बार लिली को समझाऊँ मैं, क्योंकि उनको पता था कि भाई अब तो इसने माइंड बना लिया तो ये बिल्कुल भी नहीं बदलने वाली है। लेकिन जो लिली की मम्मी थी ना, वो उसको भूलने <laughs> देने वाली नहीं थी आसानी से, क्योंकि जो लिली की मम्मी थी ना, उन्होंने हमेशा से सोचा था कि वो ये अपनी बेटी की शादी में बहुत सारी शॉपिंग करेंगे, केक काटेंगे, और तो और एक अच्छे से ना धूम धड़के से शादी होगी लिली की। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अब जो लिली होती है ना, वो अपने पैर पटकती है काउच पर, कहती है ना मैं तुम्हें कैसे मनाऊं मम्मी। फिर कहती है ना अगर क्या होगा अगर हम लोगों का बच्चा हो, और मैं तुमसे ये प्रॉमिस करती हूँ ना मम्मी, जब हमारा बच्चा होगा तो हम लोग उसका सेलिब्रेशन वेगस में नहीं करेंगे, हम उसका सेलिब्रेशन बिल्कुल नॉर्मल तरीके से करेंगे जैसा तुम चाहती हो। अब जो लिली की मम्मी होती है ना, वो हंस पड़ती हैं। वो कहती हैं जब तक तुम मुझे ग्रैंड चिल्ड्रन नहीं दोगी ना, तब तक मैं तुम्हें बिल्कुल भी माफ़ नहीं करूँगी ना मैं चीज़ से बाहर आऊँगी। अब जो Ryle और लिली होते हैं ना, इन लोगों ने बच्चों के बारे में भी बात करी होती है। जब ये लोग वेगस जा रहे थे ना फ्लाइट में, तो ये दोनों साथ में बैठ के इसी चीज़ों पे बात कर रहे थे। और तो जो लिली थी ना, वो ये इंश्योर कर रही थी कि भाई इस बारे में भी ना हम लोग बिल्कुल ओपन रहें कि मुझे बच्चे चाहिए या तुम्हें बच्चे चाहिए या नहीं चाहिए, जो भी इनका डिस्कशन हो इस बारे में वो ओपन रहना चाहती थी, ताकि चीज़ें ना इनकी आगे की ज़िंदगी के लिए क्लियर हो। जो Ryle था ना, उसने कहा था कि ठीक है मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है और हम लोग ओपन है इस डिस्कशन के लिए। उसके बाद इन्होंने ना कई सारी चीज़ों पे क्लियरिटी ली ताकि भाई इनको आगे जाके प्रॉब्लम ना हो। जो लिली थी ना, उसने Ryle को बोला था कि मुझे एक ना सेपरेट बैंक अकाउंट चाहिए, क्योंकि तुम ज़्यादा पैसे कमाते हो, तो इसलिए भाई जब भी मैं तुमसे नाराज़ होंगी या फिर जब भी तुम्हें मुझे अच्छा फील कराना होगा ना, तो मेरे को गिफ्ट्स ला के दोगे, जिस पर Ryle ईजिली मान गया।
जो Ryle था ना उसने एक लिली से प्रॉमिस कराया कि वो कभी भी ना वेगन नहीं बनेगी। जो लिली थी ना उसको तो चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद थी, तो उसने तुरंत वो प्रॉमिस मान लिया कि ठीक है मैं ओके करती हूँ। अब जो लिली थी ना वो उसको कहती है ना कि हम लोग ना किसी तरीके की चैरिटी करेंगे जैसे Marshall और allysa करते हैं। अब जो Ryle था ना वो कहता है कि वो तो ऑलरेडी चैरिटी करता है, दान वान देता है। अब भैया ये सुनने के बाद जो लिली होती है ना वो तो सोचती है कि मैं उससे और जल्दी शादी कर लूँ। अब जो Ryle था ना वो लिली से एक प्रॉमिस करवाता है, कहता है कि ना तुम एक प्रॉमिस करो कि तुम ना वोट ज़रूर दोगी, इससे फ़र्क नहीं पड़ता तुम अपना वोट किसको दो, डेमोक्रेटिक को दो, रिपब्लिकन को दो या कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हो उसको दो, लेकिन तुम वोट ज़रूर करोगी। अब जो लिली होती है ना वो इस बात को लेके मान जाती है। और जब तक ये लोग वेगस में लैंड करते हैं ना फ्लाइट से, ये लोग बिल्कुल एक ही पेज पे आ चुके थे। अब ये लोग ये बातें कर ही रहे होते हैं ना, जो लिली होती है वो देखती है कि भाई दरवाज़ा खुल गया सामने वाला। अब जो लिली होती है ना वो अपनी मम्मी को कहती है कि मम्मी जाना पड़ेगा, Ryle घर पे आ गया। अब जब लिली देखती है ना तो Ryle सामने दरवाजे से आ रहा होता है। जो लिली होती है ना वो अपनी मम्मी को कहती है मम्मी जो भी मैंने शब्द कहे ना मैं उसको दोबारा से बदलना चाहती हूँ, जो मेरे पति है ना वो घर में आ चुके हैं। अब जो उसकी मम्मी होती है ना फ़ोन पे वो हंसती हैं और कहती हैं गुड बाय, और ना कह के कॉल रख देती है। और जो लिली होती है ना वो अपना फ़ोन साइड में फेंकती है, थोड़ा खड़ी होती है ना और एकदम हाथ पैर फैलाती है क्योंकि बहुत काउच पे लेजी हूँ की तरह वो बैठी हुई थी। अब लिली क्या करती है ना, जो उसने स्कर्ट पहन रखी होती है ना वो जान पूछ के ना अपनी थाइस तक कर लेती है और ना अपनी कमर वगैरह दिखाती है। अब जो Ryle होता है ना जैसे ही वो घर के अंदर आता है वो देखता है भाई लिली के शरीर को, और तो ना वो तुरंत आके ना बिल्कुल एकदम काउच पे बैठ जाता है। और वो काउच पे बैठने के बाद ना लिली के करीब आने लगता है। अब जो Ryle होता है ना उसके कान में फुसफुसाता है कैसी है मेरी बीवी, और उसके ना होठों पे किस करने लगता है। और तो और वो तो एक दूसरे को बहुत पैशनेटली किस कर रहे होते हैं। अब जो Ryle होता है ना वो क्या कहता है उसकी गर्दन पे किस करने लगता है। और जो लिली होती है वो मन में सोचती है कि यही है ज़िंदगी, हम लोग हर दिन काम करते हैं, जो Ryle है ना वो लगभग मुझसे दुगने घंटे काम करता है, और तो और हफ्ते में ना दो तीन रातें ही वो घर पे आता है, और जब तक वो घर पे आता है ना तब तक मैं सो चुकी होती हूँ, लेकिन जितनी भी रातें हम लोग साथ में बिताते हैं ना हम लोग एक दूसरे के बहुत ज़्यादा करीब होते हैं। और तो जो Ryle है ना वो बिल्कुल भी कंप्लेन नहीं करता। अब जो Ryle है ना लिली की गर्दन पे एक स्पॉट ढूंढता है और उसको ना बहुत ज़ोर ज़ोर के किस करने लगता है, और तब तक किस करता है ना जब तक लिली को हर्ट ना हो जाए। और लिली कहती है ना आउच। और वो क्या करता है ना थोड़ा सा लिली को देखता है और कहता है ना अब मैं तुम्हें ना हिक्की देने वाला हूँ, हिलना मत। अब जो हिक्की होती है ना वो एक तरीके से लव बाइट होती है, जो प्यार में तो एक दूसरे के काट लेते हैं गर्दन पे। अब जो लिली होती है ना वो हंसती है और उसको अलाउ करती है कि चलो ठीक है कर लो, क्योंकि जो लिली के बाल थे ना वो इतने लंबे तो थे कि भाई वो उसको छुपा सके, और लिली को भी ना आज तक किसी ने कभी हिक्की नहीं दी थी। अब जो Ryle के होंठ थे ना उसको एक ही जगह बहुत ज़्यादा किस करे जा रहे थे, बहुत ज़्यादा किस कर रहे थे, और तो लिली को ना बिल्कुल भी फील भी नहीं हो रहा था कि उसने कब काट लिया। और किस करते करते ना इन दोनों का बड़ा अच्छा मूड बन जाता है। फिर ये लोग ना एक दूसरे के साथ सेक्स करते हैं।
फिर अगले सीन में दिखाते हैं ना, जब ये लोग सेक्स करके उठ जाते हैं, जो Ryle होता है ना वो फटाफट नहाने जाता है, और जैसे ही Ryle नहा के बाहर आता है ना, जो लिली होती है वो फटाफट बाथरूम में जाती है ताकि वो नहा सके, क्योंकि भाई जो भी सेक्स की स्मेल थी ना उसको फटाफट दूर हो जाए, क्योंकि भाई इनको ना डिनर पे जाना था allysa और Marshall के साथ। अब जो allysa होती है ना उसके कुछ ही हफ्ते बचे होते हैं, उसके बाद फिर उसकी डिलीवरी हो जाएगी। और तो वो ना इनको फोर्स कर रही थी कि भाई तुम आया करो, ज़्यादा आया करो, क्योंकि allysa को ये लग रहा था ना कि भाई अगर मेरा एक बार बच्चा हो जाएगा ना फिर तो कोई मुझे देखने ही नहीं आएगा, जबकि ये बिल्कुल ही वाहियात सी बात थी। अगर बच्चा हो जाएगा उसके बाद तो ये लोग और ज़्यादा विजिट करेंगे उसको। अब जो लिली है ना वो कहती है कि मुझे ऑलरेडी अपनी भतीजी से बहुत ज़्यादा प्यार है और इतना प्यार मुझे किसी से भी नहीं है। फिर लिली कहती है ना नहीं आ, ऐसा तो नहीं है, लेकिन हाँ उसी के बराबर तो है ही एटलीस्ट। अब जो लिली होती है ना वो कोशिश करती है कि भाई वो अपने ना बालों को ना भिगाए नहाते वक्त, क्योंकि अगर वो बालों को भिगोएगी ना तो वो लोग और ज़्यादा लेट हो जाएंगे। अब लिली ना क्या करती है, रेज़र उठाती है और अपने ना अंडर आर्म्स को शेव करने लगती है। अब इतने में क्या होता है, वो शेव कर ही रही होती है ना, अचानक से ना कुछ धड़ाम से गिरने की आवाज़ आती है। अब जो लिली होती है ना एकदम से रुक जाती है, कहती है Ryle बाथरूम के अंदर से। अब जो Ryle होता है ना वो कहता है कुछ नहीं, ठीक है ठीक है सब ठीक है। अब जो लिली होती है ना वो फटाफट शेव करती है, साबुन वाबुन से धुलती है, उसके बाद ना फिर धड़ाम से फिर से उसको आवाज़ आती है। अब जो लिली होती है ना उसको समझ नहीं आता कि यार बाहर चल क्या रहा है ये। और वो क्या करती है ना फटाफट पानी बंद करती है, टावल उठाती है और ना वो अपने आप को पूछती है और देखती है Ryle, और ना जो Ryle होता है वो कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा होता। अब वो क्या करती है, लिली फटाफट अपनी जीन्स पहनती है, दरवाज़ा खोलती है, शर्ट वर्ट डालती है और ना जब बाहर आती है बाथरूम के बाहर कहती है Ryle. अब जब वो बेडरूम में देखती है ना तो जो नाइट स्टैंड होता है वो एकदम से गिरा हुआ होता है। और वो जब लिविंग रूम में जाती है ना तो जो Ryle होता है वो काउच पे बैठा हुआ होता है एक कोने पे, और जो उसके दोनों हाथ होते हैं ना वो उसके चेहरे पे होते हैं, और वो ना एकदम लिली को ऐसे देखता है कि मतलब कुछ हो गया हो जैसे। अब जो लिली होती है ना वो कहती है तुम क्या कर रहे हो यार। अब जो Ryle होता है ना वो लिली को देख रहा होता है। अब लिली को ना बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ये एक्सप्रेशन है कैसे, कंफ्यूज वाले हैं या फिर क्या हो गया ऐसा अचानक से। अब जो लिली होती है ना उसको ये लगता है ना कोई अच्छी खबर है या कोई बुरी खबर है, कहीं allysa के साथ तो कुछ नहीं हो गया। अब जो लिली होती है ना कहती है Ryle तुम मुझे ना डरा रहे हो, क्या हुआ बताओ। अब जो Ryle होता है ना वो क्या करता है, जो लिली का फ़ोन होता है वो जो टेबल होती है ना आगे उस पर रख देता है। अब जो Ryle होता है ना उसने लिली का फ़ोन पकड़ रखा होता है और ना लिली को ऐसे देखता है कि भाई जैसे लिली को सब कुछ पता हो। और जो लिली होती है ना वो बिल्कुल कंफ्यूज होती है कि भाई ये मुझे ऐसे क्यों देख रहा है। और जो Ryle होता है ना उसके हाथ में एक पेपर होता है। अब जो Ryle होता है ना वो कहता है बहुत ही मजाक की बात है यार। और ये कहने के बाद ना वो जो कॉफ़ी टेबल होती है ना उस पर लिली का फ़ोन रख देता है और कहता है ना मुझसे ना धोखे से तुम्हारा फ़ोन गिर गया था, और फ़ोन गिरने के बाद ना उसका कवर निकल गया और मैंने कवर के पीछे देखा कि एक नंबर छुपा हुआ था। अब जो लिली होती है वो मन में सोचती है हे भगवान नहीं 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 ऐसा नहीं हो सकता। अब जो Ryle होता है ना उसके हाथ में वो पर्चा होता है जिस पे Atlas का नंबर लिखा होता है, और Ryle कहता है ना लिली को मुझे लगा ना कि ये बहुत अजीब सी बात है, लिली मुझसे कभी भी कुछ नहीं छुपाती है। जो Ryle है ना वो वहाँ काउच से खड़ा हो जाता है, लिली का ना फ़ोन उठा लेता है और कहता है ना सो मैंने ना इस नंबर पे कॉल करा। और ये कहने के बाद ना जो Ryle होता है वो एकदम ना उसकी जो मुट्ठी होती है बहुत तेज़ी से बन जाती है। Ryle कहता है ना कि वो साला बहुत लकी था कि जो कॉल थी ना वो उसके वॉइस मेल पे गई। अब जो Ryle होता है ना वो फ़ोन कस के दीवार पे मारता है और जो फ़ोन होता है ना वो बिल्कुल चकनाचूर हो जाता है, सब जगह फैल जाता है। और तो और तीन सेकंड का ना बिल्कुल पॉज होता है। अब जो लिली है ना वो बिल्कुल शांत हो जाती है। उसको ये लगता है ना कि बस यहाँ से तो अब दो ही रास्ते हैं, पहला या तो Ryle मुझे छोड़ देगा या दूसरा ये मुझे बहुत ज़्यादा ना हर्ट करने वाला है। अब जो Ryle होता है ना वो अपना हाथ अपने बालों में फिराता है और ना दरवाजे की तरफ जाने लगता है, वहाँ से ना निकल जाता है। अब जो लिली होती है ना वो कस के चिल्लाती है Ryle. अब जो लिली होती है ना वो सोचती है कि यार मैंने ये नंबर फेंका क्यों नहीं। वो फटाफट दरवाज़ा खोलती है ना, Ryle के पीछे पीछे भागने लगती है। अब जो Ryle होता है ना वो फटाफट सीढ़ियों से उतर के ना बाहर जा रहा होता है और वो सीढ़ियाँ ना दो सीढ़ियाँ एक बार में उतर रहा होता है फटाफट। अब जब तक वो लिली उसके पास तक पहुँचती है ना वो ऑलरेडी सेकंड फ्लोर पे पहुँच चुका था। अब जो लिली होती है ना वो फटाफट भाग के ना उसके सामने आके खड़ी हो जाती है, कहती है Ryle मुझे एक्सप्लेन करने का मौका तो दो यार। अब जो Ryle होता है ना वो उसका हाथ पकड़ता है ना, उसको धक्का दे देता है। अब जो अगला सीन होता है ना उसमें जो Ryle होता है वो कहता है बस ऐसी रहो ऐसी रहो। और जो लिली होती है ना वो Ryle का हाथ फील कर पा रही होती है, एकदम जेंटल एकदम स्टडी। और तो जो लिली थी ना उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे, पता नहीं क्यों। अब जो Ryle होता है ना वो कहता है लिली बस ऐसे ही रहो प्लीज़। और जो Ryle की आवाज़ थी ना वो थोड़ी शांत वाली थी, लेकिन जो लिली का सर था ना वो काफ़ी ज़्यादा हर्ट कर रहा था। अब वो कहती है Ryle, और जब वो अपनी आँख खोलने की कोशिश करती है ना लिली तो उसकी आंखों के सामने ना बहुत ज़्यादा उजाला होता है, वो कुछ देख नहीं पा रही होती है। और तो लिली की ना आँख के कोने पे दर्द भी हो रहा होता है। और वो ना जैसे उठने की कोशिश करती है ना, जो Ryle होता है उसके कंधे को उसको दबा के कहता है नहीं तुम बैठे रहो, लेटी रहो, ऐसे ही कुछ ही मत करो। अब जो Ryle होता है ना वो कहता है तुम बस ऐसे ही लेटे रहो जब तक मैं फिनिश ना हो जाऊँ। अब जब लिली अपनी आंखें खोलती है ना तो देखती है कि भाई उसके ऊपर ना छत की सीलिंग है और ये उनका बेडरूम था जहाँ पे वो लेटा हुई थी। अब जो लिली होती है ना वो कहती है फिनिश किस चीज़ से। अब जब जैसे ही लिली ने कहा होता है ना, जो लिली का मुंह होता है वो भी दर्द कर रहा होता है। लिली ना अपना हाथ अपने मुंह पे ले आती है। अब जो Ryle होता है ना वो कहता है कि तुम ना सीढ़ियों से गिर गई थी और तुम्हें चोट लगी है। और जब लिली Ryle को देखती है ना तो साफ पता चल रहा होता है जो Ryle था ना वो कहीं ना कहीं दुखी भी था, गुस्सा भी था, और तो ना वो सारी चीज़ें एक साथ फील कर रहा था। और ये चीज़ ना लिली को बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर रही थी कि मतलब एक साथ सारी चीज़ें कोई कैसे फील कर सकता है। अब जो लिली होती है ना वो अपनी आंखें बंद करती है, वो वो सब चीज़ें सोचने की कोशिश करती है जो भी उसके साथ हुआ कि ये गुस्सा क्यों है और ये हर्ट भी क्यों है। तभी ना उसको सब कुछ याद आता है कि भाई मेरा फ़ोन, Atlas का नंबर, सीढ़ियाँ, मैंने उसकी शर्ट पकड़ी और उसने मुझे धक्का दे दिया और फिर Ryle ने कहा कि तुम गिर गई थी।
लेकिन ऐसा नहीं था, मैं गिरी नहीं थी, उसने मुझे धक्का दिया था दोबारा से, दोबारा से Ryle ने मुझे धक्का दिया। अब जो लिली थी ना उसका पूरा शरीर कांपने लगा था, उसकी आंखों में से बहुत ज़्यादा आंसू आ रहे थे और लिली को ना कोई भी आइडिया नहीं था कि भाई उसको कितनी चोट लगी है, लेकिन उससे कुछ नहीं फ़र्क पड़ता, क्योंकि लिली के जो दिल में दर्द था ना, उतना दर्द तो कोई फिजिकल पेन भी नहीं दे सकता था लिली को, कितनी भी चोट क्यों ना लग जाए। अब जो लिली होती है ना वो क्या करती है, जो Ryle का हाथ होता है ना उस पर मारना शुरू करती है कि मुझसे दूर हो जाओ, मुझसे दूर हो जाओ। अब लिली ना उठ के ना एकदम बैठ जाती है, ठीक है, बिल्कुल कुछ नहीं बोलती है। और जो लिली है ना वो इंतज़ार कर रही होती है कि कब Ryle मुझे पहले की तरह मनाएगा, लेकिन जो Ryle होता है ना वो बिल्कुल भी नहीं मनाता। वो ना पूरे बेडरूम में यहाँ वहाँ चल रहा होता है और तो लिली को खुद नहीं पता होता कि वो कर क्या रहा है। और जो लिली होती है ना वो अभी भी रो रही होती है। अब जो Ryle है ना वो कहता है तुम्हें घबराहट हो रही है, और मैं तुम्हें सही बताऊँ ना तो तुम्हारे एक छोटा सा कट लगा है तुम्हारे होंठ पे, मैंने बैंडेज लगा दी है, तुम्हारी आँख पे कट लगा है, और सबसे अच्छी बात तो ये है ना कि तुम्हें कोई टाँकों वाँकों की ज़रूरत नहीं है। अब जो Ryle की आवाज़ होती है ना वो बिल्कुल ठंडी होती है, मतलब कुछ ऐसा नहीं बहुत प्यार से बोल रहा हो। अब जो Ryle होता है ना वो कहता है क्या तुम्हें कहीं चोट लगी है, कहीं पे भी, तुम्हारे हाथ में, पैर में? और तो और जो Ryle होता है ना उसकी आवाज़ ऐसी होती है जैसे कि कोई डॉक्टर बोल रहा हो, ना कि एक हस्बैंड। अब जो लिली होती है ना वो कहती है तुमने मुझे धक्का दिया, और ये कहने के बाद ना लिली की आंखों से आंसू रुक नहीं रहे होते हैं। और यही वो चीज़ थी ना जो लिली देख पा रही थी और बोल पा रही थी। अब जो Ryle होता है ना वो कहता है तुम गिर गई थी। फिर उसके बाद कहता है ना 5 मिनट पहले ही मुझे पता चला कि मेरी शादी कितनी झूठी लड़की से हुई है। अब जो लिली की तकिया होती है ना, जो Ryle होता है उस तकिए पे कुछ रख देता है और कहता है ना अगर तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो I am sure तुम इस नंबर पे कॉल कर सकती हो। अब जो लिली होती है ना जब उस पेपर को देखती है तो उसमें Atlas का नंबर लिखा होता है। अब जो लिली होती है ना वो रोते रोते कहती है Ryle, और वो मन में सोचती है ना ये हो क्या रहा है। और ये कहने के बाद जो Ryle होता है ना वो वहाँ से दरवाज़ा खोल के ना निकल जाता है। और लिली होती है ना उसको ये लगता है यार मेरी तो पूरी ज़िंदगी ख़राब चल रही है। अब जो लिली होती है ना वो कहती है Ryle, और ना इसको कोई भी नहीं सुनता। और वो ना अपना चेहरा अपने हाथ से कवर कर लेती है और वो रोती रहती है और वो ना बहुत ज़्यादा रोती है। और लिली सोचती है ना सिर्फ 5 मिनट लगते हैं सारी चीज़ों को ख़त्म होने में। अब अगला सीन होता है ना, कुछ मिनट बीत चुके थे, शायद 10 मिनट बीत चुके हों। जो लिली होती है ना वो अभी भी रो रही होती है और तो वो ना अभी भी अपने बिस्तर से बिल्कुल भी हिली नहीं होती है। उसको बड़ा डर लग रहा होता है ना कि वो शीशे में भी देखे। और इतने में क्या होता है ना उसको दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आती है, फिर दरवाज़ा बंद होता है और वो देखती है ना जो Ryle है वो वापस आ चुका था। और तो उसको समझ नहीं आता लिली को कि वो उससे नफ़रत करे, उसको कुछ समझ नहीं आता कि करे तो करे क्या, या फिर तो Ryle से वो डरे या फिर उसके लिए उसको थोड़ा सा ना दुख हो। और ये सारी चीज़ें एक साथ उसको फील हो रही थी। अब जो भाई Ryle होता है ना वो आता है, जो बेडरूम का दरवाज़ा होता है ना अपना सर दरवाजे पे मारता है, एक बार, दो बार, तीन बार। अब सर मारने के बाद दरवाजे पे ना वो फटाफट जो जहाँ लिली बैठी होती है ना बेड के साइड में आके ना बिल्कुल कोने पे आके बैठ जाता है। लिली का हाथ अपने हाथ में लेता है, कहता है लिली, और ना बड़े ना एकदम उसकी आवाज़ में बड़ा दर्द होता है और कहता है ना प्लीज़ मुझे बता दो यार, ऐसा कुछ भी नहीं है ना। और जो Ryle के हाथ थे ना वो इस बार काँप रहे थे। और Ryle कहता है ना, मैं ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकता यार। और ये कहने के बाद ना वो थोड़ा सा आगे झुक जाता है और जो Ryle का सर होता है ना वो लिली के सर पे रख देता है। फिर Ryle कहता है ना, प्लीज़ यार तुम मुझे बता दो कि तुम उससे मिल तो नहीं रही थी ना। अब जो लिली होती है ना उसको समझ नहीं आता कि वो उसको बताए या ना बताए, क्योंकि वो उससे ना बात ही नहीं करना चाहती थी, ना उससे कुछ बोलना चाहती थी। अब जो Ryle होता है ना वो उसको कहता है कि लिली ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हर्ट करती हैं यार, मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। अब जो लिली होती है ना वो अपना सर हिलाती है और वो ना सोचती है कि इसको सच्चाई का पता होना चाहिए, क्योंकि इसने कितनी बड़ी गलती कर दी, अब इसको पता होना चाहिए। अब लिली उसको बोलती है ना कि उसका नंबर मैं वहाँ भूल गई थी। फिर उसको ना पूरा इंसिडेंट बताती है कि क्या क्या हुआ, कि कैसे वो रेस्टोरेंट में आया था, allysa वहाँ पे थी, वो पाँच मिनट रुका, उसने फ़ोन उठाया, अपने आप नंबर वहाँ पे रख दिया, और तो और मैंने वो नंबर कभी देखा भी नहीं, और ना मैंने कभी उस नंबर पे ना कुछ देखा ना मैंने बात करी, वो बस वहीं पे था नंबर। अब लिली के ये सब बताने के बाद ना जो Ryle होता है वो थोड़ी सांस नॉर्मल सी लेता है और कहता है ना, तुम्हें कसम है लिली, तुम्हें हमारी शादी की कसम है, तुम्हें हर उस चीज़ की कसम है जिससे तुम प्यार करती हो, सच सच बताना तुमने कभी भी उससे बात नहीं करी ना उस दिन के बाद से। अब जो लिली होती है ना वो कहती है कसम से Ryle, तुम ना बहुत ज़्यादा ओवर रिएक्ट करा था तुमने, तुमने तो मुझे चांस भी नहीं दिया कि मैं तुम्हें कुछ समझा पाऊँ, अब एक काम करो, दफ़ा हो जाओ मेरे घर से। और जो लिली के शब्द होते हैं ना वो कहीं ना कहीं Ryle को ना थोड़ी शांति देते हैं और वो चीज़ ना Ryle के चेहरे से दिख रही होती है। अब जो Ryle होता है ना वो आराम से टिक के ना फिर दीवार पे बैठ जाता है। अब जो Ryle होता है ना वो कहता है लिली तुम सीढ़ियों से गिर गई थी यार। अब जो लिली होती है ना वो मन में सोचती है कि मुझे समझ नहीं आ रहा है ये अपने आप को कन्विंस कर रहा है या मुझे कन्विंस कर रहा है। अब जो लिली होती है ना वो उसको दोबारा से कहती है कि निकल जाओ मेरे घर से। अब जो Ryle होता है ना वो वहीं पे बैठा हुआ होता है। जो लिली होती है ना अपने बिस्तर पे खड़ी हो जाती है, अपने हाथों से ना अपने आंसू पोंछती है और ना दरवाजे की तरफ इशारा करते हुए कहती है कि निकल जाओ मेरे घर से। अब जो Ryle होता है ना वो वहीं पे बैठा हुआ होता है। जो लिली होती है ना वो बिस्तर पे खड़ी हो जाती है, अपने हाथ से ना अपने आंसू पोंछती है। और जो Ryle होता है ना वो थोड़ा सा फ्लोर पे खड़ा हो जाता है और ना जैसे ही लिली की तरफ आगे बढ़ ही रहा होता है ना वो कहता है लिली तुम्हें चोट लगी यार, मैं तुम्हें छोड़ के कहीं नहीं जाऊंगा। अब भैया जो लिली होती है ना वो क्या करती है, एक तकिया उठाती है और कस के उसकी तरफ फेंकती है और तो और कोई डैमेज नहीं होने वाला होता, वो कहती है ना निकल जाओ यहाँ से। जो Ryle होता है ना वो तकिए को कैच कर लेता है। फिर लिली ना दूसरी तकिया उठाती है ना उसको मारती है, कहती है निकल जाओ मेरे घर से ना, कस कस के चिल्लाने लगती है कि निकल जाओ यहाँ से, निकल जाओ। और जो तकिया होती है ना वो यहाँ वहाँ फेंकने लगती है। जो Ryle होता है ना वो चुपचाप वहाँ से निकल जाता है। जो लिली होती है ना वो भाग के जाती है लिविंग रूम में, फटाफट ना जितने भी सारे लॉक होते हैं दरवाजे पे, मेन डोर पे, वो सारे लगा देती है। वो अपने बेडरूम में दोबारा से आती है, अपने बिस्तर पे ना लेट जाती है और वो ना रोती रहती है। और ये वही बिस्तर था जहाँ पे अपने पति के साथ लेटा करती थी, ये वही बिस्तर था जहाँ पे वो लोग एक दूसरे को प्यार करा करते थे, और ये वही बिस्तर था ना जहाँ पे वो लोग अभी कुछ टाइम पहले एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड कर रहे थे और सेक्स कर रहे थे। तो ये था इस वीडियो में, एंड I hope so ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.